कहानी की शुरुआत में समुद्र के अंदर एक भूकंप आता है। जमीन के नीचे से नीले कलर की एक रोशनी निकलने लगती है। यहाँ पर हम डॉग नाम के एक आदमी को देखते हैं। वो और उसकी जीएफ समुद्र के किनारे मस्ती कर रहे होते हैं। डॉग उससे शादी के लिए पूछता है और उसे समुद्र के बीच ही एक अंगूठी देता है, लेकिन तभी उसे कोई पानी के नीचे खींच लेता है। ये देखकर डॉग की जीएफ बहुत डर जाती है और कुछ ही सेकंड्स में डॉग की लाश पानी के ऊपर आ जाती है। डॉग की जीएफ बहुत डरी हुई है, वो मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर देती है। तभी पीछे से एक ज़ॉम्बी आता है और डॉग की जीएफ को भी मार देता है। अगले सीन में झाड़ा नाम की लड़की को दिखाया जाता है जो अपने अंकल रे के साथ मछली पकड़ने आई है और उसके साथ हंटर सो भी आया हुआ था। झाड़ा मशीन की मदद से मछलियों को ढूंढ रही थी और तभी उन तीनों का ध्यान एक बोट पर जाता है और उस बोट पर पटाखों की वजह से आग लग चुकी थी, जिसके बाद वह बोट पर जाकर आग बुझा देते हैं और बोट की मालिक की मदद करते हैं। यहाँ पर सोव इस जगह का सुपरवाइजर है, इसे आसपास की जगह का ध्यान रखना इसकी जवाबदारी है, इसलिए वो बोट के सभी शैतान बच्चों से पटाखे लेकर अपने साथ ले जाता है। वो दोबारा बोट पर आता है और मछली पकड़ना शुरू करता है। मछली पकड़ते दौरान कांटे में एक लाश फंस जाती है, जिसको देखकर वो तीनों हैरान रह जाते हैं। तीनों मिलकर उस लाश को बाहर निकालते हैं और अपनी नाव पर लेकर आते हैं। यहाँ पर समुद्र में घूम रहे ड्रोन से झाड़ा को लाइव फुटेज दिखाई दे रही होती है। वो देखती है कि नीचे से एक अजीब नीले रंग की रोशनी आ रही है। सो बोलता है कि तुरंत मुझे इसका पता लगाना होगा। वो तुरंत ही पुलिस को कॉल करने जाता है। यहाँ पर झाड़ा पानी से तार खींचती है और लाश को एक सफेद रंग के कपड़े से ढक देती है, लेकिन तभी वो देखते हैं कि पूरा समुद्र नीले रंग से भर चुका है और तभी वह मरा हुआ आदमी जिंदा हो जाता है और झाड़ा पर हमला कर देता है। वो उसकी गर्दन को काट डालता है। यह देखकर रे उसके पास जाकर ज़ॉम्बी को धक्का मारकर उसे नीचे गिरा देता है, लेकिन फिर भी ज़ॉम्बी रे पर हमला करने की कोशिश करता है। तभी वहाँ पर सो आ जाता है और खंजर निकालकर ज़ॉम्बी पर हमला करता है और उसे लगता है कि ज़ॉम्बी मर चुका है। जिसके बाद वह झाड़ा के पास जाकर उसकी मदद करता है, लेकिन तभी वह ज़ॉम्बी अभी भी जिंदा था और पीछे से उन पर हमला करता है। यहाँ पर इन दोनों को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। दोनों ज़ॉम्बी को समुद्र में फेंक देते हैं। यहाँ पर झाड़ा को बहुत ही ज्यादा चोट लगी थी और उसके शरीर से बहुत ही ज्यादा खून बह रहा था। यहाँ पर रे कहता है कि जल्दी से किसी को मदद के लिए बुलाओ। अगले सीन में हमें सो की पत्नी केसी और उसकी बेटी सैम को दिखाया जाता है। दोनों एक रेस्टोरेंट में बैठे बात कर रहे होते हैं। तभी सो केसी को कॉल करके बताता है कि झाड़ा को चोट लगी है और बहुत ज्यादा खून बह रहा है। केसी कहती है कि मैं झाड़ा का इलाज करने वहाँ पर आ रही हूँ और केसी अपनी बेटी को अपने घर जाने के लिए कहती है। केसी वहाँ से बोट के लिए निकल पड़ती है। बोट पर पहुंचकर उसकी टीम जाडा की जांच करते हैं और हॉस्पिटल भेज देते हैं। अब सो कैसी को समझा रहा होता है कि जाडा की ये हालत कैसे हुई। रे जाडा के साथ जाता है और सो यहीं पर पता लगाना चाहता है कि आज उनके साथ क्या हुआ और क्यों हुआ। सो यहाँ पर इस जगह के पुलिस ऑफिसर आइकॉनिक के पास जाता है और उनके साथ जो भी हुआ उसे बताता है। आइकॉनिक कहता है कि ये जो भी हुआ उसे ये छोटी मोटी मुसीबत नहीं लग रही है, ये जरूर कोई बड़ी मुसीबत है। जिसके बाद वह उस जगह जाते हैं जहाँ पर उनके साथ दुर्घटना हुई थी। वो देखते हैं कि अभी भी समुद्र से नीले रंग की रोशनी आ रही है। ये देखकर आइकॉनिक हैरान रह जाता है। आइकॉनिक ये समझने की कोशिश करता है कि ये नीले रंग की रोशनी कहाँ से आ रही है और क्यों आ रही है। फिर वह जाडा का कैमरा समुद्र के गहराई में फेंक देता है और उन्हें एक पुराना जहाज दिखाई देता है और उन्हें यह पता चलता है कि यह नीले रंग की रोशनी कहाँ से आ रही है। उनको वह ज़ॉम्बी भी दिखाई देता है जिसको सो ने पानी में गिराया था। सो उसे बताता है कि मैंने इस ज़ॉम्बी को मारकर पानी में फेंक दिया था, मगर ये अभी भी जिंदा कैसे है। लेकिन आइकॉनिक को इस बात पर विश्वास नहीं होता, वो हंसने लगता है। लेकिन तभी बहुत सारे ज़ॉम्बीज नाव की तरफ बढ़ने लगते हैं और अब आइकॉनिक को सो की बात पर विश्वास हो ही जाता है और वह समझ जाता है कि कोई ना कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है। फिर वह अपनी टीम को समुद्र के किनारे को खाली करने को कहता है और फिर सो और आइकॉनिक दोनों वहां से भाग जाते हैं। अगले सीन में लोग समुद्र के किनारे घूम रहे होते हैं और उनका ध्यान समुद्र पर जाता है। यहाँ पर समुद्र का पानी खुद पीछे हो रहा था। सभी लोग ये देखकर वहाँ से भाग जाते हैं और तभी हम देखते हैं कि कई सारे ज़ॉम्बी समुद्र के किनारे की तरफ आ रहे हैं और एक बहुत बड़ी लहर किनारे की तरफ आ रही थी। सैम और उसकी दोस्त एक पुल के ऊपर खड़े हुए ये सब कुछ देख रहे होते हैं। सो की नाव भी पानी की लहर से ज्यादा दूर नहीं है और तभी उन्हें महसूस होता है कि यह लहर कोई आम समुद्री लहर नहीं है, इसलिए खुद को बचाने के लिए सो और आइकॉनिक नाव के अंदर चले जाते हैं और अंदर आने के सभी रास्ते को बंद कर देते हैं और लहर किनारे पहुंच जाती है और उसके साथ कई सारे ज़ॉम्बीज यानी वैम्पायर्स भी आ गए थे। यहाँ पर सो और आइकॉनिक बोट से दोनों बाहर आते हैं और तब उनको पता चलता है कि उनको बहुत सारे ज़ॉम्बीज ने घेर लिया है। वहीं दूसरी तरफ केसी अपने दोस्तों को झाड़ा और रह सभी लोगों को अलग रखती है, क्योंकि किसी को नहीं पता कि उनके साथ ये सब क्यों हुआ है। वहीं हम बीच पर देखते हैं जहाँ पर ज़ॉम्बीज लोगों पर हमला करना शुरू कर देते हैं। वो इंसानों को अपने जैसे ज़ॉम्बी बना देते हैं। लोग वहाँ से भागने लगते हैं और वह ज़ॉम्बी से बचने के लिए छुपने के लिए एक अच्छी सी जगह ढूंढ रहे होते हैं। अब देखते ही देखते ज़ॉम्बीज की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ रही होती है और तानिया अपने फादर को कॉल करने की कोशिश कर रही होती है।
लेकिन उससे कॉल लग नहीं पाता। यहीं सैम और डानी बहुत डरे हुए हैं क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि ज़ॉम्बीज़ लोगों को मार रहे हैं, इसलिए ये लोग भी यहाँ से भागने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसी बीच सो और आइकॉनिक बीच पर लोगों की मदद कर रहे होते हैं। सो वैम्पायर को गोली मारता है लेकिन गोली वैम्पायर यानी ज़ॉम्बी पर असर नहीं करती। वहीं जाडा को ज़ॉम्बी के काटने की वजह से वो भी ज़ॉम्बी बन चुकी है। जैसे ही वह भागती है तो वह रे पर हमला कर देती है। तभी अंदर से चिल्लाने की आवाज सुनकर एक नर्स अंदर आती है तो जाडा उस नर्स को भी मार देती है, जिसकी वजह से रे को भागने का मौका मिल जाता है। अब सो और आइकॉनिक को पता चलता है कि जिन भी वैम्पायर्स ने लोगों को काटा था वो सभी वैम्पायर्स में बदल गए हैं। आइकॉनिक बोलता है कि हम अकेले कुछ नहीं कर सकते, हमें और लोगों की मदद चाहिए, इसलिए दोनों वहां से जाने का फैसला करते हैं। दोनों पुलिस स्टेशन की ओर भागते हैं। तभी उन्हें कार में दो लोग मिलते हैं जो आग लगाने वाले नाव में मस्ती कर रहे थे। लड़के का नाम बेनली है। बेनली उसकी गर्लफ्रेंड के साथ ज़ॉम्बी से बचने के लिए सो की गाड़ी में बैठे होते हैं। वहीं हमें डिस्कोल नाम का एक आदमी दिखाया जाता है और वो एक ज़ॉम्बी को अपने साथ लेकर जाता है। वहीं कैसी जाडा को देखने के लिए आती है, लेकिन जाडा ज़ॉम्बी में बदल चुकी थी और वह कैसी पर हमला कर देती है और उसका पीछा करना शुरू कर देती है। तभी रे कैसी को एक कमरे में खींच लेता है और दोनों की जान बच जाती है। कैसी उसे कहती है कि ये किस तरह की बीमारी है, तो रे उसे बताता है कि ये छोटी मोटी बीमारी नहीं है, अभी अभी पानी की लहर के साथ बहुत सारे ज़ॉम्बीज यहाँ पर आ गए हैं। वहीं सो आइकॉनिक बेनली और बेनली की गर्लफ्रेंड ये सब पुलिस स्टेशन आ जाते हैं, लेकिन वहाँ पर भी ज़ॉम्बीज होते हैं। ज़ॉम्बी उन पर हमला कर देते हैं और बेनली को घेर लेते हैं, लेकिन खुद को बचाने के लिए वो उसकी गर्लफ्रेंड को ही धक्का दे देता है। अब उसकी गर्लफ्रेंड भी ज़ॉम्बी बन चुकी है। बेनली अंदर जाकर ज़ॉम्बीज और पुलिस वाले पर गन तान देता है। पुलिस वाले उसे समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन बेनली पागल ही हो चुका था। वह एक पुलिस वाले को भी गोली मार देता है। फिर सो उसके पास जाकर उसे कुछ मारकर उसे बेहोश कर देता है। बेनली को रस्सी से बांध दिया जाता है क्योंकि वह सभी को मार रहा होता है। वहीं सैम और उसके दोस्त ज़ॉम्बी से बचते हुए भाग रहे होते हैं और वो एक बड़ी मार्केट में आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर भी ज़ॉम्बीज होते हैं। सैम और उसके दोस्तों को देखकर ज़ॉम्बीज उसका पीछा करने लगते हैं। सैम और उसके दोस्त बचने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन तान्या के बॉयफ्रेंड को एक ज़ॉम्बी पकड़ लेता है और उसको सभी के सामने मार देता है। बाकी के ज़ॉम्बीज भी उन पर हमला करने आते हैं, लेकिन सैम और उसके दोस्त कैसे भी करके बचते हुए वहां से निकल ही जाते हैं। लेकिन इसी बीच तान्या और सैम एक दूसरे से अलग हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ आइकॉनिक बाकी के पुलिस स्टेशन में कॉल करता है ताकि वो ज़ॉम्बीज से लड़ने के लिए कोई मदद मंगवा सके, लेकिन उसका रेडियो काम नहीं कर रहा था। अब इस बात से आइकॉनिक बहुत उदास हो जाता है कि मैं करूँ क्या। फिर वो एक लॉकर में पड़ा एक लेटर निकालता है लेटर दवाई बनाने वाली किसी कंपनी का है और आइकॉनिक उसे फाड़ देता है। यहाँ पर सो को समुद्र के नीचे मिले पुरानी नाव के बारे में कुछ जानकारी मिलती है। सो कहता है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक इस नाव को गाड़ियों को तबाह करने वाले जगह पर होना चाहिए था, लेकिन यह तो समुद्र के नीचे है। इससे समझ में आता है कि डाल में कुछ ना कुछ काला है। वहीं ज़ॉम्बीज़ पुलिस स्टेशन के अंदर आने लग जाते हैं, इसलिए वहां से बचकर भागने के लिए ये लोग हथियार बाहर निकालते हैं, लेकिन बेनली को वही पुलिस स्टेशन के अंदर छोड़ देते हैं। बाहर निकलते ही वो लोग देखते हैं कि बहुत सारे ज़ॉम्बीज़ घूम रहे हैं, इसलिए सो रॉकेट टॉर्चर का इस्तेमाल करता है और बाहर घूम रहे ज़ॉम्बीज़ को मार देता है। इसके बाद वहां से भाग जाते हैं, लेकिन जब वो भाग रहे थे तो रास्ते में सबसे खतरनाक वाला ज़ॉम्बी अल्फा जो आ जाता है। वो ज़ॉम्बी को टक्कर मारते हुए आगे निकलते हैं, लेकिन उस टक्कर का उस ज़ॉम्बी पर कोई असर नहीं होता। वहीं सैम और उसके दोस्त ज़ॉम्बी से बचकर भाग रहे हैं और रास्ते में उनको एवन मिलता है और सभी एवन के कार के अंदर चले जाते हैं। एवन गाड़ी से बाहर आकर ज़ॉम्बी से लड़ता है। वो हीरो बनने की कोशिश करता है। सैम उसे बोलती है कि तुम ज्यादा हीरो मत बनो, जल्दी से अंदर आ जाओ, लेकिन इवान उनकी बात नहीं मानता और आखिर में एक ज़ॉम्बी उस पर हमला कर देता है। वहीं हम तानिया को देखते हैं, वो डिस्कोल के घर आ जाती है और डिस्कोल से मदद मांगती है। डिस्कोल उसे पीछे मुड़कर दिखाने को कहता है क्योंकि किसी ज़ॉम्बी ने उसे काटा तो नहीं है। तानिया मान जाती है और डिस्कोल ये देखकर उसे अंदर आने देता है। अंदर डिस्कोल ने एक ज़ॉम्बी को पकड़ के रखा है और वह उस पर एक्सपेरिमेंट कर रहा है। तानिया यहाँ पर फोन करके अपने पापा को बताती है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वहीं बेनली अपने आप को किसी तरह से बचा लेता है, लेकिन ज़ॉम्बी में बदल चुकी उसकी गर्लफ्रेंड पुलिस स्टेशन में आ जाती है और बेनली को मार डालती है। वही सैम और उसके दोस्तों को ज़ॉम्बीज ने घेरा हुआ था। सैम का दोस्त सैम से कहता है कि तुम भाग जाओ, मैं भाग नहीं पाऊंगा, मेरे पैर में चोट लगी है। ज़ॉम्बी का ध्यान भटकाने के लिए वो गिटार बजाता है ताकि सैम गाड़ी से भाग जाए। तभी सैम और उसके दोस्तों की मदद करने के लिए सो और आइकॉनिक वहां पर पहुंच जाते हैं। सैम अपने पापा को देखकर उसके पास जाती है। वही वो गिटार बजा रहा था तो तब भी पीछे से एक ज़ॉम्बी आकर उसे मार देता है। यह देखकर वो तीनों वहां से निकल जाते हैं और गाड़ी में बैठते हैं। वो लोग कैसी को ढूंढने हॉस्पिटल जाते हैं। किसी तरह हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं तो यहाँ पर सैम को पता होता है कि हॉस्पिटल में कौन कौन सी चीज कहाँ पर है। वो नर्स वाले कमरे में जाती है और वहाँ पर रखे हुए फोन से अपनी माँ कैसी को फोन करती है, लेकिन कुछ ही सेकंड्स में ज़ॉम्बी हॉस्पिटल के अंदर आना शुरू हो जाते हैं और सो की तरफ आने लगते हैं। सो और आइकॉनिक दोनों ज़ॉम्बी से लड़ते हैं। फिर सो बिजली के कुछ तार निकालता है और ज़ॉम्बी को खतरनाक बिजली का झटका देता है और कई सारे ज़ॉम्बी से मारे जाते हैं। अब कैसी भी अपनी बेटी और अपने पति तक पहुंच ही जाती है। फिर वह सभी कार से होते हुए हॉस्पिटल से निकलकर डिस्कोल के घर आ जाते हैं। यहाँ पर तानिया अपने पापा को देखकर बहुत खुश होती है। अंदर आइकॉनिक रेडियो का इस्तेमाल करता है और मदद के लिए पुलिस की बड़ी टीम मांगता है। लेकिन इसी दौरान डिस्कोल ने जिस ज़ॉम्बी को बंद करके रखा हुआ था वो किसी तरह से अपने आप को छुड़वा लेता है। वही ज़ॉम्बी पीछे से आकर उस पर हमला कर देता है। हमला करते दौरान वो उसके हाथ पर काट लेता है और डिस्कोल की चीखने की आवाज सुनकर सभी लोग अंदर आ जाते हैं। यहाँ पर कैसी उस ज़ॉम्बी से लड़ती है, तभी डिस्कोल पीछे से आकर एक बिजली वाले हथियार से ज़ॉम्बी को मार डालता है। डिस्कोल बताता है कि ये ज़ॉम्बी पानी वाला ज़ॉम्बी है, इसलिए इनको बिजली का झटका देकर मारा जा सकता है। डिस्कोल की बात सुनकर सौ प्लान बनाता है। वो बताता है कि हम सभी ज़ॉम्बीज को किसी तरह से टाइगर पूना नाम की जगह पर लेकर जाएंगे और जब ज़ॉम्बीज पानी में आ जाएंगे तो हम खतरनाक बिजली का झटका देंगे। सभी को ये आइडिया बहुत पसंद आता है, लेकिन रे कहता है कि हम तो ज़ॉम्बीज को मार देंगे, लेकिन मुसीबत तो समुद्र में डूबा जहाज है, हम उसको कैसे खत्म करेंगे। अब ये सुनकर डिस्कोल पानी में चलने वाले बड़े बॉम्ब से निकाल कर कहता है, हम लोग इनकी मदद से जहाज को तबाह कर सकते हैं, ऐसा करने में मैं तुम्हारी मदद करूंगा। अब सो अपने भाले जैसे हथियार पर बिजली का झटका देने वाली मशीन लगाता है और बाहर ज़ॉम्बीज को मारने के लिए जाता है, लेकिन तभी बिजली देने वाली मशीन काम करना बंद कर देती है। यह देखकर कैसी मदद के लिए आती है और पास में पड़ी लकड़ी काटने वाली मशीन चालू कर देती है। दोनों मिलकर बाहर खड़े ज़ॉम्बीज को मारते हैं। फिर सभी लोग बाहर निकलते हैं और उन्होंने अपनी काम की चीजें भी अपने साथ रखी हुई है। रास्ते में आइकॉनिक की हालत गंभीर होती जा रही है क्योंकि ज़ॉम्बीज के काटने की वजह से इन्फेक्शन बहुत तेजी से फैल रहा है। तभी आइकॉनिक बोलता है कि मेरे दोस्त सो, अब तुम्हें मुझसे बेहतर करके हमारे शहर को बचाना होगा। पहले तो सो को ये बात समझ में नहीं आती, इसलिए आइकॉनिक को सच बताना पड़ता है। वो बोलता है कि तीस साल पहले हमारे शहर में दवाई बनाने वाली एक कंपनी आई थी और उन्होंने कुछ लोगों पर अपनी दवाइयों का इस्तेमाल किया था। उन्होंने मुझे चुप रहने के लिए बहुत सारे पैसे दिए थे क्योंकि उस समय दवाइयाँ ठीक से नहीं बनी थी और जिन लोगों पर बनाई गई दवाइयों का इस्तेमाल किया गया था उन दवाइयों की वजह से उन लोगों की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी, इसलिए उन लोगों को एक जहाज में डालकर समुद्र के बीच में छोड़ा गया था। ये बात सुनकर कैसी बोलती है कि वो दवाइयाँ आधी अधूरी नहीं बनाई गई थी, वो दवाइयाँ बना ही इसलिए गई थी ताकि इन्फेक्शन को भी इंसानों में फैलाया जा सके। वो दवाइयाँ बिना हथियार के जंग जीतने का अच्छा तरीका है जिसको हम बायोलॉजिकल वेपन बोलते हैं। लेकिन तब भी बहुत सारे ज़ॉम्बीज आते हैं और हमला कर देते हैं।
सौ बिजली वाले हथियार से ज़ॉम्बीज को मारता है और तब तक बाकी लोग वहां से भागने लगते हैं। आइकॉनिक की हालत और बुरी होती जा रही है, इसलिए तानिया अपने पापा के बोलने पर उसको वहीं पर छोड़ देती है और आइकॉनिक के हाथ में पकड़ा देती है। और जैसे ही आइकॉनिक ज़ॉम्बी बनता है तो वो ग्रेनेड को गिरा देता है और धमाके की वजह से खत्म हो जाता है। ये लोग तीन ग्रुप में हो जाते हैं। रे, तानिया समुद्र में डूबे जहाज को तबाह करने के लिए जाते हैं और दूसरी तरफ कैसी, सैम और सो जमीन पर घूम रहे ज़ॉम्बीज को मारने के लिए निकल जाते हैं। सो तालाब के अंदर बिजली के तार को फेंक देता है ताकि ज़ॉम्बीज को बिजली का झटका दे सके। इसके बाद सो गाड़ी में गाना चलाता है और तालाब की तरफ जाने लगता है। गाने की आवाज सुनकर ज़ॉम्बीज उसके पीछे आने लगते हैं। वहीं डिस्को धमाका करने के लिए बम को सेट कर देता है, लेकिन समुद्र के बीच ही ज़ॉम्बीज को भी मार डालता है। वहीं हम सौ को देखते हैं, उसकी गाड़ी मिट्टी में फंस गई है, तब भी सबसे खतरनाक अल्फा ज़ॉम्बी आ जाता है। सौ उससे लड़ने लगता है और अपने बिजली वाले हथियार से हमला करता रहता है। वो कैसे भी करके उससे छुटकारा पाकर गाड़ी को कीचड़ से बाहर निकालकर और पानी में चला जाता है। ज़ॉम्बीज उनका पीछा करते हैं। ज़ॉम्बीज सभी पानी के अंदर आ जाते हैं। यहाँ पर सो किसी तरह से अल्फा ज़ॉम्बी को घायल कर देता है। वो अपनी बेटी को बोलता है कि सैम जल्दी से बिजली चालू करो, लेकिन बिजली चालू करने वाला हैंड फंस चुका था। वहीं रे का जहाज भी फंस गया है और ज़ॉम्बीज भी उस जहाज पर आने लगते हैं। रे बोलता है, तानिया तुम्हें इस जहाज से यहाँ से जाना चाहिए, ये सब ज़ॉम्बीज को मैं रोक कर रखता हूँ। लेकिन तानिया रे को अकेले नहीं छोड़ना चाहती और मना कर देती है। लेकिन किसी तरह से रे उसे समझाता है और तानिया वहाँ से कूद कर चली जाती है। वहीं अल्फा ज़ॉम्बी फिर से जिंदा होता है, लेकिन सो हथियार की मदद से ज़ॉम्बी का सर काट देता है और साथों साथ सैम भी हैंडल घुमा देता है, जिससे तालाब के पानी में खतरनाक करंट आ जाता है। सभी ज़ॉम्बीज को बिजली का खतरनाक झटका लगता है और सबके सब मारे जाते हैं। दूसरी तरफ जहाज के ऊपर बम सा लगा दिया है और अब बटन दबाकर समुद्र वाले जहाज को तबाह कर देते हैं। लेकिन इसके दौरान रे भी मारा जाता है। शहर के बीच बहुत बड़ा धमाका होता है और एक बड़ी लहर उनकी तरफ आती है। वो लहर से बचने के लिए भाग रहा होता है, लेकिन तब भी ज़ॉम्बी में बदला हुआ बेनली आ जाता है। सो उसे मार देता है और वहां से चला जाता है। अगले सीन में धमाके की वजह से सभी ज़ॉम्बी से मारे गए। सो और उसका परिवार बहुत खुश होता है। तभी उनका ध्यान तानिया पर जाता है। उसको देखकर सभी खुश हो जाते हैं। सो अपने परिवार से कहता है कि हमेशा मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। और इसी के साथ एक कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.